एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का Doormat. वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए हमने दो प्रकार की साड़ियों से पट्टियाँ कट करके रखी हुई हैं। इस तरीके से एक इंचेस की हमने पट्टी कट कर ली है और ये लिए हमने ग्यारह नंबर की सलाई। इसी से हम Doormat बनाएंगे। बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनने वाला है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने ब्लैक कलर से फंदे डाले हैं और यहाँ पे देखिए इस तरीके से सबसे पहले हम एक रो बनाएंगे इसमें और स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो बिल्कुल स्किप ना कीजिएगा, नहीं तो जब स्किप कर देंगे तो क्या होगा, आपका एक भी स्टेप छूट जाता है तो समझ में नहीं आता। तो स्किप करके ना देखा करें, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो इस तरीके से देखिए कंप्लीट रो हम बनाते हैं उल्टी और सीधी साइड से, दोनों साइड से। देखिए यहाँ से अब इन सभी फंदों को हम बनाएंगे। हमने टोटल लिए हैं इसमें ग्यारह फंदे। आपको अगर चालीस फंदों का, आप इसमें कम से कम मैक्सिमम चालीस फंदों का बनाएंगे तो काफ़ी बड़ा बन जाएगा। आप इसमें पैंतीस फंदों का डिज़ाइन बनाएं और पैंतीस फंदों का आप चालीस फंदों का तैयार होगा, क्योंकि कुछ फंदे इसमें बढ़ने हैं तो उसकी वजह से आप अगर चालीस फंदों का बनाएंगे तो काफ़ी बड़ा बन जाएगा। तीस का पैंतीस का बनाएंगे तो बन जाएगा। देखिए अब यहाँ से एक फंदा छोड़ते हुए फर्स्ट रो में ही यहीं से हम पलट देंगे। पलटने के बाद ऊपर की साइड को कंप्लीट रो बनाएंगे। देखिए यहाँ से अब कंप्लीट रो बनाते हैं, फिर दिखाते हैं। देखिए अब ये जब यहाँ से हमने फर्स्ट रो में ही हमने एक रो यहाँ पे एक फंदा मतलब छोड़ा है, तो यहाँ से जब हम रो बनाते हुए ऊपर की साइड आएंगे तो देखिए अब जब लास्ट में हमारे दो फंदे बचते हैं तो यहाँ से क्या करेंगे, पीछे साइड करेंगे और इस तरीके से फंदे को बुनेंगे तो हमारा यहाँ पे एक फंदा बढ़ जाएगा। अब यहाँ से हम पलट देंगे और इस तरीके से हम सीधी साइड से लेंगे। देखिए यहाँ से, तो अब यहाँ पे अगर हम बार बार इस तरीके से सीधी साइड से लेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे स्पेस ज़्यादा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हम करेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ पे इस तरीके से हम रेड कलर को ऐड कर लेते हैं, ठीक है, ताकि हमें बुनने में आसानी हो जाए, क्योंकि ये कलर यहीं पे ऐड करना ज़रूरी होता है। तो देखिए अब यहाँ से हम ऐड करेंगे और पलट देंगे। ऐड करने के बाद अब इस फंदे को उतारेंगे। नेक्स्ट फंदे से हम काफ़ी सभी फंदों को इस तरीके से रेड कलर से बुनेंगे। जो फंदा हमने बुना था, बढ़ाया था, वो भी हमें रेड कलर से ही बुनना है इस तरीके से। देखिए यहाँ पे अब इन सभी फंदों को हम इस तरीके से बुनेंगे।
देखिए एक कमेंट हमारे पास बहुत आ रहा है कि मतलब जो मतलब एक कपड़े चुन्नी से हमें पट्टियों को कैंची से कट नहीं करना है और हमें चुन्नी से ऐसे ही फाड़ के डिज़ाइन को doormat बनाना है। तो इस तरीके से doormat तो हम बना सकते हैं, लेकिन हम किसी के इस तरीके फालतू फालतू रिक्वेस्ट को पूरा करना ज़रूरी नहीं समझते, क्योंकि अगर जिसे बनाना है तो वो कैंची का भी इस्तेमाल करके कट कर सकता है। तो देखिए इस तरीके से अब हम पीछे की साइड लेंगे, यहाँ से एक फंदा हम बढ़ाएंगे और यहाँ से पलट देंगे रेड कलर को। इसी तरीके से देखिए यहाँ से सीधी साइड से लेंगे इस तरीके से और पलट देंगे। अब देखिए यहाँ से फिर से हम इस फंदे को उतारेंगे, नेक्स्ट फंदे से हम ब्लैक कलर के एक रो को कंप्लीट फिर से करेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ से तो बिल्कुल New Design है। तो यहाँ पे हमें इन दो फंदों को इस तरीके से बुनना है, टू रो को, उसके बाद New Design यहाँ से स्टार्ट होती है। तो अब देखिए यहाँ से हम इन सभी फंदों को बुनेंगे और यहाँ पे एक फंदा छोड़ते हुए यहीं से पलट लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से हम एक फंदा बढ़ाएंगे और इस तरीके से हम कंप्लीट रो को बनाएंगे, फिर दिखाएंगे। अब देखिए यहाँ से हमने एक फंदा बढ़ाते हुए ब्लैक को हमने बुन लिया। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से यहाँ से एक दो फंदे हम लेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे, ठीक है, यहाँ से हम पलट लेंगे। अब इन फंदों को देखिए अब यहाँ से इस तरीके से हम बुनेंगे और पीछे साइड करेंगे। तो पीछे साइड करने के लिए अब यहाँ से हम इस तरीके से एक फंदा बढ़ाएंगे। देखिए अब इस साइड से हमने एक फंदा बढ़ा लिया। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से एक और ये देखिए यहाँ से दो और तीन, तीन फंदे हमारे हो गए। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से यहाँ से हम करेंगे एक फंदा ब्लैक का बुनेंगे, रेड से, रेड का जो है ब्लैक से बुनेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे इस तरीके से एक दो और यहाँ से पलट देंगे, एक फंदा यहाँ से हम बढ़ाएंगे देखिए यहाँ से, और यहाँ से हम, हम लेंगे रेड कलर, क्योंकि अब हमें रेड कलर को ऐड करना है तो यहाँ से हम रेड कलर को ऐड कर लेंगे इस तरीके से। आप देखिए यहाँ से इस फंदे को उतारेंगे, नेक्स्ट फंदे से यहाँ से एक दो तीन चार और यहाँ पे देखिए <coughs> इस तरीके से फिर से हम एक रेड कलर को बुनेंगे और यहीं से हम पलट लेंगे, ठीक है। यहाँ से हमने पलट लिया, पलटने के बाद एक दो, तीन, चार और यहाँ से देखिए पीछे साइड लेंगे और यहाँ से हम एक फंदा बढ़ाएंगे, पाँच, और ये सीधी साइड से लेंगे इस तरीके से और फिर से हम पलट देंगे। अब यहाँ से हम देखिए इस तरीके से सभी फंदों को यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, देखिए अब एक फंदा हमने यहाँ से फिर से बुना और यहीं से हम पलट लेंगे, ठीक है। यहाँ से हम पलट लेंगे एक, देखिए इस तरीके से अभी यहाँ पे बहुत खूबसूरत से डिज़ाइन बनके रेडी होने वाली है। देखिए इस तरीके से सभी फंदों को हम बुनेंगे यहाँ से। तो कंप्लीट doormat बना के दिखाएंगे, तो इस तरीके से आप बने रहिए हमारे साथ, तो आपको कम्प्लीटली समझ में आएगा। स्किप कर देंगे तो समझ में नहीं आएगा। तो देखिए अब यहाँ से पलट देंगे, फिर से हम यहाँ से लगाएंगे, ब्लैक कलर को ऐड करेंगे। ये देखिए इस प्रकार से ब्लैक कलर को हमने ऐड कर लिया, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ से इसे सीधी साइड से लेंगे उतार और यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और यहाँ पे एक बुनेंगे, दस, एक बुन लिया हमने और यहीं से हमने पलट लिया, ठीक है। अब यहाँ से हम पलट लेंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और इसे पलट लेंगे, यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे, देखिए यहाँ से। और अब यहाँ से हम सीधी साइड से लेंगे, इस जगह से हम सीधी साइड से लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम पलट लेंगे। पलटने के बाद यहाँ से हम एक रो को इसी तरीके से एक फंदा यहाँ से लेते हुए एक रो को कंप्लीट फिर से बनाएंगे, इसके आगे फिर से दिखाएंगे। तो अब देखिए यहाँ पे हम रेड कलर को ऐड करेंगे इस तरीके से एक, और यहाँ पे हमारा धागा हो गया है ख़त्म। तो देखिए धागा लगाने का सही तरीका क्या है, इस तरीके से हम धागे को लेंगे, देखिए पट्टी को इस तरीके से फैलाएंगे और इस पट्टी के बीच में पट्टी को रखते हुए इस तरीके से देखिए यहाँ से हम इस तरीके से गोल राउंड करेंगे और यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। और देखिए बारह फंदे हमने बुने थे। अब यहाँ पे एक फंदा रेड से बुनेंगे और यहीं से इस तरीके से यहाँ से हम पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ से सभी फंदों को इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, कंप्लीट जैसे हमने यहाँ पे बनाया उसी तरीके से यहाँ पे भी बनाएंगे। आप देखिए इस तरीके से हमने इसकी इतनी डिज़ाइन बना ली। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे दो का एक करेंगे, रेड कलर से एक रो बनाएंगे और फिर से दो का एक करेंगे। देखिए यहाँ से इस तरीके से। तो हमने जितने टोटल फंदे डाले थे, ग्यारह फंदे डाले थे, तो हम ग्यारह फंदे छोड़ के बाकी सभी फंदों को हम इस तरीके से बंद कर देंगे। देखिए इस तरीके से हम बंद करेंगे, उसके आगे फिर से डिज़ाइन दिखाएंगे। यहाँ से बंद करके फिर से हम आगे की डिज़ाइन दिखाएंगे। अब देखिए इस तरीके से हमने इसकी एक कली बना ली। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम इस तरीके से नेक्स्ट स्टेप करेंगे। यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और एक, दस। देखिए यहाँ से दस और यहीं से पलट लेंगे इस तरीके से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और यहाँ से देखिए इस तरीके से सीधी साइड से लेंगे, यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे। अब यहाँ से किनारे का फंदा उतारेंगे नेक्स्ट फंदे से। देखिए यहाँ से एक, दो, तीन। अब देखिए यहाँ से इस तरीके से लास्ट वाला फंदा हम इस रो में कंप्लीट बुनेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम यहाँ से हमने बुना, अब ये फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और पीछे साइड करेंगे, यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे, दस, इस तरीके से। आप देखिए यहाँ से इस तरीके से हमने बुना। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम जैसे यहाँ पे ब्लैक बुने, फिर दो रो हमने इसकी बनाई, उसके बाद यहाँ से स्टेप स्टार्ट किया था, उसी तरीके से हम यहाँ पे भी बनाएंगे और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनके रेडी होगा।